Bharat में 35% महिलाओं के साथ में किसी न किसी रूप से घरेलू हिंसा होती है। मेरे भी घर में घरेलू हिंसा होती थी, लेकिन मैंने मेरी बस्ती के संस्थाओं से बात की, उनको मेरे घर में लाया और मेरे पिताजी को समझाया, तब जाके मेरे पिताजी समझे। जैसे Aisha Ansari ने किया, महिलाओं के ऊपर हिंसा होती थी, उसके ऊपर अत्याचार होते थे, उसके ऊपर उन्होंने एक कदम आगे बढ़ाया। आपके ऊपर किस किस तरह के अत्याचार होते थे और होते हैं?
शाब्दिक रूप से भी होते और शरीर से भी हुआ है। पैसा देते थे खर्चे को, हाँ, तो पूछ के खर्चा करना चाहिए।
मेरे भी घर में घरेलू हिंसा होती थी, लेकिन मैंने मेरी बस्ती के संस्थाओं से बात की, उनको मेरे घर में लाया और मेरे पिताजी को समझाया, तब जाके मेरे पिताजी समझे। जैसे Aisha Ansari ने किया, महिलाओं के ऊपर हिंसा होती थी, उसके ऊपर अत्याचार होते थे, उसके ऊपर उन्होंने एक कदम आगे बढ़ाया। आपके ऊपर किस किस तरह के अत्याचार होते थे और होते हैं?
शाब्दिक रूप से भी होते और शरीर से भी हुआ है। पैसा देते थे खर्चे को, हाँ, तो पूछ के खर्चा करना चाहिए। जो भी बात है वो हमको पूछनी चाहिए। आदमी का कहना ऐसा है। घर से बाहर भी निकाला गया है मेरे को।
किस तरह से?
मतलब एक दिन मैंने अपने दिल्ली से मेरी लड़की का बर्थडे मनाया था, तो उस पे तूने पैसा क्यों खर्चा किया, खर्चा किया बोल के इस बात पे झगड़ा हो गया। और तू अपनी मनमानी करती है, जा निकल मेरे घर से बाहर निकल जा। बाल घसीट के मेरे को घर के बाहर निकाला गया।
इस आपके झगड़े से और किसके ऊपर परिणाम होते हैं? आपके बच्चों के ऊपर?
बच्चों के ऊपर बहुत परिणाम हुआ। लड़का मेरा इतना रोता नहीं, लेकिन उसका बोलते हैं ना चेहरा बताता है कि मुझे कितना टेंशन हो गया है, मम्मी के साथ क्यों झगड़ा होता है। लड़की लड़की पे असर हुआ है, लड़की मेरी रोते रहती है।
जो घरेलू हिंसा होती है, इस हिंसा को रोकने के लिए आपने कुछ किया है क्या?
मैंने ये किया, जब ये पैसे की बात होती है कि पैसा देता हूँ घर चलाता हूँ, यही बात थी। और बच्चे को मारना पीटना ये होता था, तो इसके लिए मैंने साफ बोल दिया कि वो चाहिए भी नहीं पैसा और नहीं तेरा घर चलाना है, मुझे जो करना है मैं अलग से करूँगी, अपने बच्चे पालूंगी।
Aisha Ansari ने अपने आप पर हो रहे अत्याचार की चुप्पी तोड़ दी। उसने अपनी बस्ती की संस्थाओं से मिलकर अपनी बस्ती में उन महिलाओं पे होने वाले अत्याचार के खिलाफ एक कार्यक्रम लिया। तो आपने जो कार्यक्रम किया वो किस वजह से किया और क्यों किया वो कार्यक्रम?
ये जो अत्याचार होता था मेरे ऊपर, ये कहीं ना कहीं मैं दब के रही हूँ, लेकिन फिर मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे पे हो रहा है और भी तो बहुत सारी औरतें हैं, उनके ऊपर भी ऐसा ही कुछ होता होएगा। हाँ, इसीलिए मैंने ये पूरा साठे नगर में कार्यक्रम लिया है।
जो महिलाओं के ऊपर घरेलू हिंसा होती है उसको कैसे रोका जाए?
खुद उसने तैयार होना चाहिए आवाज़ उठाने के लिए। अगर वो आवाज़ नहीं उठाएगी तब तक कुछ होने वाला नहीं है।
तो मुझे बताइए कि ये परिस्थिति अगर बदल गई तो क्या होगा?
बदल गई तो औरत के लिए तो बहुत ही अच्छा लगेगा ना, जब उसकी बात को सपोर्ट आदमी देता है, जो काम कर रही है, जो भी कर रही है, अगर आदमी ने सपोर्ट दिया तो आदमी को तो सर पे उठा के नाचेगी ना वो।
मैं amol Lalzare, इंडिया अनहर्ड के लिए।